नमस्कार, मैं हूं राजवीर कुमार और आप देख रहे हो JAGRUKTA MEDIA। साथियों, आज कोई न्यूज़ नहीं है, लेकिन ये जो वीडियो होने वाली है ना, बहुत ही शिक्षाप्रद होने वाली है भाई। आपको इससे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इसीलिए आप लोगों से विनम्र निवेदन है कि इस वीडियो को शेयर करें, अपने हर ग्रुप के अंदर शेयर करें और बहुत ही मतलब अचंभित करने वाली वीडियो होने वाली है। साथ ही वीडियो को लास्ट तक देखना, स्किप मत करना। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना और लाइक कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो साथियों, आज मैं बताने वाला हूँ अपने खुद के कुछ पर्सनल चीज़ें। साथियों, अपने माँ तो सुना ही होगा और आप लोगों की माँ होगी भी, और भगवान से ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि भाई सभी की माँ जो है उनकी उम्र लंबी करे। मैं आपको बताऊंगा कि मेरी एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन माँ है। अब आप लोग सोचते होंगे कि भाई तीन माँ कैसे हुई, वो मैं आगे बताऊंगा वीडियो में, देखना। और उसके बाद एक संजोग होता है भाई हर चीज़ का, जो बहुत ही कम देखने को मिलता है। मेरी तीन माँ हैं और तीनों का नाम भी संतोष है भाई। ये बहुत बड़ा संजोग है। संजोग कैसे, वो मैं बताऊंगा, आप देखिएगा। पहली मेरी माँ ये है, देखिए, इसको बोलते हैं जननी माता। आपने भी अपनी माँ की कोख से जन्म लिया होगा। ये मेरी माँ है भाई, पहली फर्स्ट मदर, जिनकी कोख से हमने जन्म लिया। और ये दिल की इतनी अच्छी हैं कि मैं आपको शब्दों में बयान नहीं कर सकता। थोड़ी भोली हैं, लेकिन आज तक इन्होंने किसी का बुरा नहीं किया भाई। और आपको पता है ना कि आपको हर इंसान धोखा दे सकता है, लेकिन माँ कभी धोखा नहीं देती भाई। आजकल हम देखते हैं अनाथ आश्रम में, वृद्धाश्रम में, जगह जगह पर लोग अपने माता पिता को छोड़ देते हैं। उनकी सबसे बड़ी भूल है भाई, सबसे बड़ी गलती है ये, जो अपने माता पिता को छोड़ देते हैं, ठुकरा देते हैं। लेकिन उनको ये नहीं पता होता कि आने वाले टाइम में उनके साथ भी यही होने वाला है, क्योंकि उनकी वो औलाद जो होती है, उनके जो बच्चे होते हैं, वो सब देख रहे होते हैं, क्योंकि उनकी करनी का फल भाई यहीं पर मिलने वाला है। अभी मेरी माँ देख रहे हो आप स्क्रीन पे, फर्स्ट मदर है मेरी, जिन्होंने मुझे जन्म दिया, पाल पाल पोस कर बड़ा किया, मेरी बहुत केयर की। और मैंने हमेशा यही चाहा है कि भाई मेरी माँ और मेरे पिता हमेशा खुश रहें, उनको किसी चीज़ की कमी ना हो।
और इनका नाम मैं बता दूं, संतोष है भाई। आपने गाना सुना होगा maa ka dil, बहुत प्यारा गाना है, या भजन कह सकते हैं। वो जब आप पूरा सुनते हैं ना, बाईस तेईस मिनट का है, सुनने के बाद अगर आप उस पर अमल करेंगे तो आपको विश्वास होगा कि माँ चीज़ क्या होती है, एहसास भी होगा। तो ये मेरे पहली माँ जिन्होंने मुझे हर एक को प्यार दिया, दुलार दिया। कुछ लोग होते हैं शादी के बाद अपनी माँ को अलग कर देते हैं, ये भी सबसे बड़ी भूल है भाई। अपने माता पिता को भी अलग मत कीजिए। एक माँ होती है जब चूल्हे पर रोटी बना रही होती है उस समय आप इधर उधर देखते हैं, जब खाना खाने के लिए बैठते हैं तो ऐसे देखते हैं। उस समय एक माँ ही होती है जो बिना आपसे पूछे ये कहती है कि बेटा नमक चाहिए, नमक उधर रखा है। आपके साथ भी शायद ऐसा कभी हुआ होगा। एक माँ ही होती है जो अपनी औलाद की बिना बोले बिना पूछे कि उसको क्या चाहिए समझ जाती है भाई। इसीलिए maa ka dil कभी मत दुखाइए। आप जाते हो मंदिरों में, मस्जिदों में, गुरुद्वारों में, कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। किसी ने भगवान को देखा नहीं है, लेकिन भगवान का तो दूसरा रूप होता है ना, वो माँ बाप होते हैं। तो ये तो मेरी पहली माँ। अब जो है मैं सेकंड मदर के बारे में बात कर रहा हूँ, ये मेरी सासू माँ, इनका नाम भी संतोष है भाई। देखना इस वीडियो में आप लास्ट तक, मतलब संजोग है भाई ये किसी तरह से, मतलब क्या कैसे संजोग बैठा ये हम नहीं बता सकते। मैं खुद ही मतलब इस बारे में जो सोचता हूँ ना, थोड़ा मतलब अजीब लगता है कि भाई यार तीनों माँ सेम नाम के। मेरी सासू माँ जिन्होंने अपनी बेटी को पाला पोसा, इतना बड़ा किया, और जब एक माँ अपने पेट से, अपने गर्भ से जिस बच्चे को जन्म देती है ना, उसको किसी पराए घर में भेजती है, ये बहुत बड़ी बात है भाई। तो ये भी मेरी जो जन्म देने वाली माँ ना, उससे कम नहीं है भाई, क्योंकि उन्होंने अपनी औलाद को हमें दिया है, बहुत बड़ी बात है। इनका नाम भी संतोष है।
बहुत बड़ा संजोग है साथियों, बहुत बड़ा संजोग अगर आप सोचते हैं तो। मैं दिल से इन्हें माँ मानता हूँ और मेरी माँ है भी भाई। दूसरी बात, आजकल क्या होता है कि जिस घर में अपनी बेटी की शादी करती है, जो माँ अपने घर में मतलब अपनी बेटी को देती है ना, जिस घर में देती है, तो वहाँ पर उस बेटे से मुंह ढकती है भाई, यानी कि पल्लू करती है ऐसे। लेकिन हमें बहुत गलत लगता है। हमने शुरू से मना कर दिया था कि माँ हम आपके बेटे हैं, तो मुंह ढकने की, पल्लू करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सबसे गंदी रिवाज है भाई ये हमारे समाज के अंदर। अब आते हैं तीसरी माँ पर। ये ये हमारी माँ है भाई, मामी जी। मामी जी हैं। मैं मेरे मामा के यहाँ लगभग दो हज़ार आठ या नौ की बात है, उस समय मैं ढाई साल रहा भाई। और ढाई साल के दौरान उन्होंने मेरी इतनी केयर की, मतलब उनका एक बेटा है, मतलब खाने का लगा लो या फिर आप कोई भी मतलब केयर की बात लगा लो, नहाने के लिए मतलब पूरी तरह से ख्याल रखना, अपने बेटे से बढ़ के ख्याल रखा भाई मेरा। तब से मैं इनको अपनी माँ मानता हूँ। और इनका नाम भी संतोष है भाई। और वास्तव में बहुत अच्छी माँ है मेरी। और भगवान करे इन तीनों के लिए। मैं ये सोचता हूँ कि क्या कर दो यार, बस मालिक कभी भी ऐसा दौर ना दे, ऐसा समय ना लाए कि कभी मुझे इनका सेवा करने का मौका ना मिले। तो मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ मैं इतना सक्षम रहूँ कि भाई इनका पूरा ख्याल रख सकूँ, इन्हें कभी ये एहसास ना हो कि भाई हमारा बेटा नहीं है, हमारा बेटा नालायक है, हमें किसी चीज़ की कमी है, कभी महसूस नहीं होना चाहिए। साथ ही आप क्या कहोगे इस बारे में? मैं तीनों माँ माँ जो है उनके बारे में बता दिया और तीनों का नाम संतोष है। क्या ऐसा संजोग आपने पहले देखा है? अगर देखा है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि कहाँ देखा और कैसे। साथ ही आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नई मोटिवेशनल वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।